Hey everyone, welcome to my channel. तो आज हम करेंगे कहानी लेखन, that means story writing, क्योंकि हम जो कर रहे हैं हम कर रहे हैं रचनात्मक ले, लेखन, क्रिएटिव राइटिंग वाला पार्ट। तो इसमें सेकंड आता है हमारा स्टोरी राइटिंग। ये है हिंदी ग्रामर की क्लास थ्री की बुक, आप देख सकते हैं। तो आज हम करेंगे कहानी लेखन। हम सभी को कहानियाँ अच्छी लगती हैं, कहानियाँ सुनने और सुनाने में बहुत मज़ा आता है। आइए कहानी लिखने के बारे में कुछ जानें। ठीक है, कहानी तो हमें सबको बहुत पसंद है, है ना? तो कहानी लिखते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? कहानी रोचक होनी चाहिए, मतलब मज़ेदार होनी चाहिए, उसकी भाषा सरल होनी चाहिए, छोटे-छोटे वाक्यों का यूज़ हमें करना चाहिए। तो हम यहाँ पर क्या देख सकते हैं, एक आदमी है जो एक पोटली लेकर जा रहा है। ठीक है, यो वो पेड़ के नीचे लेट गया, फिर बंदर आ गए, उन्होंने क्या करा, टोपियाँ निकाली, वो पहन ली, और फिर इसने अपनी टोपी फेंकी तो इसको देख के सारे बंदरों ने टोपी फेंक दी, और इससे क्या हुआ, इसने जल्दी से सारी कलेक्ट करी और लेकर चला गया। अब इसको हम किस तरीके से लिखेंगे, तरीके से, एक बार एक टोपियाँ बेचने वाला बाजार जा रहा था। चलते चलते वह थक गया। आराम करने के लिए वह एक पेड़ के नीचे बैठ गया। उसे नींद आ गई। उस पेड़ के ऊपर बंदर रहते थे। बंदरों ने देखा कि उनके पेड़ के नीचे कुछ सामान रखा है। उन्होंने नीचे आकर टोपियां निकालनी शुरू की। टोपी बेचने वाले को टोपी पहने देखकर उनकी समझ में आ गया कि टोपी सिर पर पहनी जाएगी। सभी बंदरों ने टोपियां पहन ली। कुछ देर बाद टोपी बेचने वाले की नींद खुली तो उसने देखा उसकी सारी टोपियां बंदरों ने पहन रखी हैं। वह कुछ परेशान हो गया। वह जानता था कि बंदर नकलची होते हैं, नकलची मतलब जो नकल उतारते हैं। उसे एक तरकीब सूझी। उसने अपनी टोपी सिर से उतारकर जमीन पर फेंक दी। बंदरों ने भी ऐसा ही किया। उसने जल्दी से सारी टोपियां इकट्ठी करके गठरी में रख ली। उसकी सूझबूझ से सारी टोपियां उसे वापस मिल गईं। तो हमें क्या सीख मिलती है कि मुसीबत में भी समझदारी से काम लेना चाहिए। तो यहाँ पर आपके सामने फिर से एक स्टोरी आ गई। ठीक है, यहाँ पर आपको कुछ संकेत बिंदु दे रखे हैं, रोटी, सारी, पछताती, बंदर, बिल्लियाँ तोड़कर उसे। ठीक है, तो और यहाँ पर हमें फिल इन द ब्लैंक्स दे रखे हैं जो हमें इनको फिल करना है। सो दो बिल्लियाँ आपस में एक रोटी के लिए झगड़ रही थी। उन्हें झगड़ता देखकर एक बंदर तराजू लेकर आ गया। उसने कहा, वह रोटी तोलकर बराबर भागों में बांटेगा। बंदर रोटी तोलकर, रोटी तोड़कर पलड़ों में रखने लगा। जिस पलड़े में रोटी ज़्यादा हो जाती, बंदर उसे खा जाता। धीरे धीरे बंदर ने धीरे धीरे बंदर सारी रोटी खा गया। बिल्लियाँ पछताती रह गईं। तो हमें क्या सीख मिलती है? झगड़ा करने से हमेशा नुकसान होता है। तो ये जो आपको स्टोरी थी, ये फिल इन द ब्लैंक्स के फॉर्म में दी हुई थी, जो कि हमने यहाँ से वर्ड्स को लिया और इनमें फिल किया। तो इस तरीके से आप बच्चे को सिखा सकते हैं। उम्मीद करती हूँ कि ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। That's all, thank you.